रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने अब एक ऐसी चेतावनी जारी की है जो सीधे तौर पर अमेरिका और उसके सहयोगी देशों पर हमले जैसा है। पुतिन ने सख्त लहजे में चेताया है कि जो भी देश रूस पर परमाणु हमला करेगा, उसका धरती से सफाया कर दिया जाएगा। इतना ही नहीं, पुतिन ने अमेरिका का नाम लेकर कहा कि रूस अमेरिका की तरह पहले परमाणु हथियार का इस्तेमाल नहीं करेगा, लेकिन अगर किसी ने रूस के खिलाफ परमाणु हथियार का इस्तेमाल किया तो पुतिन उस देश का नामोनिशान मिटा देंगे। पुतिन ने कहा कि रूस के अत्याधुनिक हाइपरसोनिक हथियार ये सुनिश्चित करेंगे कि रूसी सेना कभी भी हमले की स्थिति में मजबूती से जवाब दे सके। पुतिन ने यह भी दावा किया कि यूक्रेन में युद्ध के लिए अतिरिक्त सैनिकों की भर्ती करने की कोई आवश्यकता नहीं है। यूक्रेन में रूसी स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन 24 फरवरी से जारी है। पुतिन पहले ही यूक्रेन युद्ध को जारी रखने का ऐलान कर चुके हैं। पुतिन ने धमकी देते हुए कहा कि जो भी देश रूस पर परमाणु हमला करेगा, उसका चेहरा धरती से मिटा दिया जाएगा। हालाँकि उन्होंने इस दौरान रूस के पहले परमाणु हथियारों के इस्तेमाल की संभावना से भी इनकार कर दिया। इस बीच यूक्रेन में और अधिक आपातकालीन बिजली कटौती की घोषणा की गई है। यूक्रेन ठंड बढ़ने से पहले अपने बर्बाद हुए बिजली संयंत्रों के मरम्मत की कोशिश में जुटा है। यूक्रेन के आधे से अधिक पावर सप्लाई ग्रिड और ऊर्जा संयंत्र रूसी हवाई हमलों में तबाह हो चुके हैं। यूक्रेन के नेशनल ग्रिड ऑपरेटर यूक्रेनगो ने कहा है कि सर्दियों के मौसम के बीच सिस्टम बिजली की भारी कमी का सामना कर रहा है। सबसे ज्यादा कमी यूक्रेन के पश्चिमी इलाकों में है। दक्षिणी पूर्वी जैपोरिजिया क्षेत्र के गवर्नर अलेक्जेंडर स्टारुख ने कहा कि देश के सभी क्षेत्रों में ऊर्जा की कमी है, हमें जरूरत की एक तिहाई बिजली भी नहीं मिल पा रही है। राजधानी कीव, ओडेशा के दक्षिणी क्षेत्र और मध्य यूक्रेन में निप्रो में बिजली कटौती की सूचना मिली थी। यूक्रेन ने नागरिक बुनियादी ढांचे पर हमले को युद्ध अपराध कहा है और लोगों से ओवन जैसे उपकरणों के उपयोग को कम करके ऊर्जा बचाने का आग्रह किया है।